Hello everyone, myself Ram Pachauri, faculty of allied health sciences. मैं आपको यहाँ पर डिप्लोमा बैचलर कोर्सेज़ के लिए आपको different different pathology, microbiology, biochemistry, anatomy, physiology, अलग अलग सब्जेक्ट्स जो है मैं आपको वीडियोस यहाँ प्रोवाइड करता हूँ। तो आप लोग जो है यहाँ पर इस चैनल पर ज्वाइन कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस जो है आप प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा आप देखिए कि मेरे को जो है अलग अलग प्लेटफॉर्म पर आप ज्वाइन कर सकते हैं, जैसे टेलीग्राम पर pachauri M L T official के नाम से आपको वन थाउजेंड से मोर स्टूडेंट्स का ग्रुप मिल जाएगा। इसके अलावा आपको इंस्टाग्राम आईडी जो आपको दी है उस पर आप इंस्टाग्राम पर ज्वाइन कर सकते हैं और इसके अलावा मेरे व्हाट्सअप प्रोफाइल पर भी आप इसमें जो है ज्वाइन कर सकते हैं। मेरा नंबर है six three seven five five two four three double eight. देखिए अपना टॉपिक कंटिन्यू करते हैं।
Hello everyone, good morning to all of you and you are all most welcome to Pachauri M L T YouTube channel. आज हमारे को कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम से रिलेटेड एक टॉपिक देखना है, कार्डियक आउटपुट। कार्डियक आउटपुट क्या होता है और उसके मेजरमेंट के लिए क्या टेक्निक इस्तेमाल की जाती है, किस प्रिंसिपल पर कार्डियक आउटपुट हम जो है आइडेंटिफाई करते हैं, कैसे उसको जो है मेजर करते हैं, ठीक है, आज उसके बारे में पढ़ेंगे। ये टॉपिक आपके जो है एनाटॉमी फिजियो सब्जेक्ट में आपके डीएमएलटी और bsc MLT के एग्जामिनेशन, साथ ही साथ ये क्वेश्चंस आपके एमसीक्यू के अंदर NEET और इलेवन ट्वेल्थ के जो सब्जेक्टिव एग्जाम्स लगते हैं उनके अंदर भी पूछा जाता है। तो अगर कोई इलेवन ट्वेल्थ से बिलोंग करने वाला है, NEET का भी कोई स्टूडेंट है तो इस वीडियो को देख सकता है, उसके लिए यूजफुल रहने वाली है। तो आप लोग ध्यान से देखें, ये क्या है, थोड़ा सा एक मैथमेटिकल वैल्यूज के बेसिस पे हम इसको जो है पढ़ते हैं। तो पहले हम क्या करेंगे कि इसमें जो है कार्डियक आउटपुट के लिए हमारे को हार्ट का बेसिक एनाटॉमी पता होना चाहिए, तब हम इसके जो है कार्डियक आउटपुट को समझ पाएंगे, ठीक है। बेसिक अपन जानते हैं कि हार्ट के अंदर, ह्यूमंस के अंदर फोर चैम्बर्ड हार्ट हमारे पाया जाता है, जिसके अंदर अपर पार्ट में आपको दो एट्रियम पाए जाते हैं, राइट और लेफ्ट एट्रियम, और वहीं जो है दो वेंट्रिकल होते हैं, राइट और लेफ्ट वेंट्रिकल, ठीक है। तो हमारे को पहले कार्डियक आउटपुट का डेफिनेशन देखना है और वो कार्डियक आउटपुट फाइंड आउट कैसे करना है वो भी हमें देखना होगा, ठीक है। तो हमारे जैसा कि टॉपिक है cardiac output and its measurement, तो हम पहले वन बाय वन इनकी डेफिनेशंस पढ़ते हैं और उनको फिर अप्लाई करने की कोशिश करेंगे। देखते हैं, देखिए कार्डियक आउटपुट क्या है, it is the amount of blood pumped by the each ventricle per minute, यानी कि एक वेंट्रिकल जो है उसके द्वारा कितना ब्लड जो है पंप किया जा रहा है एक मिनट के अंदर, वो आपका क्या कहलाता है, कार्डियक आउटपुट कहलाता है, ठीक है। मतलब अमाउंट ऑफ ब्लड जो कि ईच वेंट्रिकल के द्वारा पर मिनट में पंप किया जा रहा है, यानी एक मिनट में कितना पंप करता है। तो आपको ये वैल्यू ध्यान रखना है कि एक मिनट के अंदर अडल्ट के अंदर नॉर्मल कंडीशन में पांच लीटर ब्लड आपके पंप किया जाता है प्रत्येक वेंट्रिकल के द्वारा, ठीक है। Then इसके बाद अगर हम देखें कि इसका कार्डियक आउटपुट कैसे फाइंड आउट करते हैं, तो हमारे को पहले दो वर्ड को जानने की जरूरत है। एक होता है एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम और एक होता है एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम, जिसके द्वारा हम क्या करते हैं, स्ट्रोक वॉल्यूम फाइंड आउट करते हैं और उस स्ट्रोक वॉल्यूम के जरिए हम क्या करेंगे कि कार्डियक आउटपुट है उसको फाइंड आउट करेंगे। देखिए एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम का मतलब क्या है, पहले आप समझ लें कि जो सिस्टोल और डायस्टोल है उसका बेसिक मीनिंग क्या है, ठीक है। कि आपका जो है एक होता है वर्ड सिस्टोल और एक होता है डायस्टोल, ठीक है। तो सिस्टोल का बेसिक मीनिंग क्या है कि जब हार्ट के जो एट्रियम और वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट हो रहे होते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं, सिस्टोल, और जब वो रिलैक्स हो जाते हैं तो उसको आप क्या कहते हो, डायस्टोल कहते हो, ठीक है। तो इसके अंदर देखिए एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम का मतलब है कि जब हार्ट जो है डायस्टोल कंडीशन में होता है यानी रिलैक्स कंडीशन में होता है तो उस दौरान वेंट्रिकल्स के डायस्टोल के टाइम पर एट्रिया से जो है ब्लड फिल हो रहा होता है, ठीक है। तो filling of the ventricle normally increase the volume of each ventricle one twenty M L, यानी कि प्रत्येक वेंट्रिकल के अंदर एक सौ बीस एम एल ब्लड जो है वो क्या हो जाएगा, फिल हो जाएगा ड्यूरिंग the diastole की कंडीशन, ठीक है। इसको आप क्या कहते हो, एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम के नाम से जानते हो। एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम का मतलब क्या है कि जब डायस्टोल कंडीशन वेंट्रिकल की है तो उस दौरान कितना ब्लड जो है फिल हुआ वेंट्रिकल्स के अंदर, ठीक है। Then इसके बाद अपन देखें कि स्ट्रोक वॉल्यूम क्या होता है। तो स्ट्रोक वॉल्यूम जो होता है कि जब एक सौ बीस एम एल ब्लड जो है उसके अंदर फिल हो चुका है, then इसके बाद जब एक बीट हार्ट करेगा तो उस दौरान कितना ब्लड जो है वो एओर्टा के अंदर पंप करेगा। जैसा कि आप देख रहे हैं volume of blood pumped by the each ventricle in the aorta in a one beat, यानी एक बीट के अंदर एओर्टा में वो कितना ब्लड पंप कर पा रहा है वो आपका क्या कहलाता है, स्ट्रोक वॉल्यूम कहलाता है, ठीक है। जैसा कि लिखा है कि ventricle empty during the systole, systole के टाइम पर जो वेंट्रिकल्स होते हैं वो क्या होते हैं, जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो उस दौरान जो है आपका क्या होगा, वॉल्यूम डिक्रीज हो जाएगा और उसको एओर्टा के अंदर पंप कर दिया जाएगा। तो the volume decrease by the about seventy M L, यानी सत्तर एम एल ब्लड जो है वो क्या कर दिया जाता है, एओर्टा के अंदर पंप कर दिया जाता है, ठीक है। इसके बाद जब आपका स्ट्रोक वॉल्यूम हमने निकाल लिया तो एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम जो है वो हमारे को देखना है। देखिए एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम का मतलब है कि जब हमने एओर्टा में ब्लड पंप किया तो उसके बाद जितना ब्लड रिमेनिंग उसमें रह गया वेंट्रिकल्स के अंदर वो आपका क्या कहलाता है, एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम। तो जैसा कि लिखा है the remaining volume in the each ventricle is now about fifty M L, यानी कि एक सौ बीस एम एल हमारे पास था, सत्तर एम एल हमने पंप कर दिया तो टोटली हमारा कितना बचा, फिफ्टी एम एल। तो जैसा कि हम देख रहे हैं स्ट्रोक वॉल्यूम अगर हमें फाइंड आउट करना है तो क्या करना पड़ेगा, डायस्टोलिक वॉल्यूम में से सिस्टोलिक वॉल्यूम को आप क्या करें, माइनस कर रहे हैं। तो एक सौ बीस एम एल आपका जो है डायस्टोलिक वॉल्यूम है और सिस्टोलिक वॉल्यूम आपका फिफ्टी एम एल है। तो टोटली हम देखेंगे चेक करके तो सेवेंटी एम एल ब्लड जो है वो हमारा स्ट्रोक वॉल्यूम है जो एक बीट के अंदर क्या करते हैं, वेंट्रिकल के द्वारा पंप किया जा रहा है। अब एक मिनट के अंदर अगर हम देख रहे हैं कि सत्तर एम एल ब्लड पंप हो रहा है, हमारा हार्ट जो है वो क्या करता है, सेवेंटी टू टाइम्स बीट करता है। तो अगर हमारे को कार्डियक आउटपुट फाइंड आउट करना है तो क्या करेंगे, स्ट्रोक वॉल्यूम को हार्ट बीट से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो इससे हम देखेंगे कि राउंड फिगर जैसा हमने देखा कि पांच लीटर के आसपास ब्लड जो है पर मिनट के अंदर क्या किया जाता है, हमारा जो है एओर्टा में जो हम क्या, क्या करते हैं, पंप करने का काम करते हैं। तो जब सत्तर एम एल स्ट्रोक वॉल्यूम है तो आपको सेवेंटी टू बीट्स के अकॉर्डिंग पांच हजार चालीस एम एल आपका जो है कार्डियक आउटपुट आता है, जिसको अपन राउंड फिगर में फाइव लीटर के अराउंड मानते हैं, ठीक है। ये जो कंडीशंस देखी हमने वो क्या है, एक नॉर्मल आइडियल कंडीशन है कि किसी एक हेल्दी पर्सन के अंदर हार्ट जो है जब पंप करता है ब्लड को तो इतना ब्लड जो है पंप कर रहा होता है। बट कई क्लिनिकल कंडीशंस के अंदर हमारे हार्ट का जो कार्डियक आउटपुट है वो क्या हो जाता है, कम हो जाता है। हमारा हार्ट जो है उतना ब्लड पंप नहीं कर पाता। ऐसा हो सकता है कि कहीं किसी आर्टरीज में जो है कोई ब्लॉकेज हो गए तो उसकी वजह से हार्ट की इतनी कैपेसिटी नहीं रह पाती कि वो जो है इतना ब्लड पंप कर पाए। तो हम क्लिनिकल कंडीशंस के अंदर कैसे हार्ट के अंदर कार्डियक आउटपुट को मेजरमेंट करेंगे, तो हमारे लिए एक प्रिंसिपल होता है जिसके द्वारा हम कार्डियक आउटपुट को फाइंड आउट करते हैं, वो होता है fick principal. तो देखते हैं नेक्स्ट अपने स्लाइड में कि fick principal क्या होता है और कार्डियक आउटपुट का मेजरमेंट हम कैसे करते हैं। आइए देखते हैं आइए देखते हैं fick principal के बारे में। कार्डियक आउटपुट का fick principal क्या कहता है और कैसे कार्डियक आउटपुट हम मेजरमेंट करते हैं वो हमारे को देखना है, ठीक है। पहले तो अपन जनरल एक बात करें कि कार्डियक आउटपुट जो हमारे को फाइंड आउट करना है उसके लिए हमारे को fick principal को अप्लाई करने के लिए तीन चीज़ों की हमारे को नीड होगी, तीन पैरामीटर हमारे को चाहिए होंगे। पहला पैरामीटर आपका है कि किसी ऑर्गन के अंदर ऑक्सीजन का जो कंजप्शन है वो हमारे को मेजर करना है कि कितना ऑक्सीजन जो है वो पर मिनट में ऑक्सीजन कंज्यूम कर पा रहा है, ठीक है। यानी कि सपोज मैं मान के चलूँ यहाँ पर कि कोई एक ऑर्गन, ठीक है, ये ऑर्गन कोई भी हो सकता है, लीवर, लंग, हार्ट, ठीक है। यानी कि मैं बेसिकली ये बोल लूँ कि ये क्या है, लंग है, ठीक है। और इस लंग के अंदर अगर मैं कहूँ कि दो सौ एम एल ऑक्सीजन पर मिनट जो है वो कंज्यूम हो रही है, ठीक है। और आपका क्या है कि अगर दो सौ एम एल ऑक्सीजन का कंसंट्रेशन अगर एट्रियल ब्लड में है और एक सौ साठ एम एल के अराउंड अगर मैं कहूं कि एक सौ साठ एम एल जो है वो आपका मेजर करने पे आया कि एक सौ साठ एम एल ऑक्सीजन जो है वीनस ब्लड में मिल रहा है, ठीक है। तो इस वैल्यूज को अगर हम फॉर्मूले में पुट करें तो हमारे को जो है कार्डियक आउटपुट फाइंड आउट हो जाएगा। यहाँ पर आपको फॉर्मूला क्या है कि volume of oxygen consumption by the tissue, जो वी ओ टू लिखा हुआ है, वहां पर आप वैल्यू पुट करेंगे तो क्या होगा, वो आपका दो सौ एम एल ऑक्सीजन आ रहा है, ठीक है, दो सौ एम एल ऑक्सीजन जो है हम कंज्यूम कर रहे हैं। इसके बाद हम देखें कि कंसंट्रेशन जो है एट्रियल ब्लड के अंदर ऑक्सीजन का कितना है, हमने कहा दो सौ एम एल ऑक्सीजन हमारे को मिल रही है, ठीक है। अब इसमें जो है वीनस ब्लड के अंदर देखिए ये क्या है आपका, वो एट्रियल ब्लड के अंदर कंसंट्रेशन था, ये वीनस ब्लड के अंदर कंसंट्रेशन, ठीक है। तो वीनस ब्लड के अंदर कंसंट्रेशन कितना होगा आपका, एक सौ साठ एम एल आ रहा है, तो आप इसको एक सौ साठ से माइनस कर दें और इस तरीके से अगर हम फाइंड आउट करेंगे तो ये हो गया दो सौ बाई दो सौ में से एक सौ साठ गया यानी चालीस, यानी कि आपका क्या हुआ, ये जो एट्रियल और वीनस ब्लड का जो डिफरेंस है वो कितना है, चालीस एम एल का। तो इस तरीके से आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो ये हो जाएगा आपका कितना, फाइव लीटर पर मिनट, यानी कि एक जो एक मिनट के अंदर कितना ब्लड जो है पंप किया जा रहा है आपका पांच लीटर, ठीक है। ये आपका कार्डियक आउटपुट फाइंड करने का तरीका है। अगर इसके अंदर ये अगर किसी पर्सन के अंदर इसमें कोई क्लिनिकल डिसऑर्डर है तो इसके अंदर एक कार्डियक आउटपुट आपका कम हो सकता है और फाइव लीटर से फोर लीटर, थ्री लीटर इस तरीके से आपको चेंज देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो ये प्रिंसिपल आपको यही कह रहा है कि total uptake of oxygen by the peripheral tissue, यानी कि आपका टोटल ऑक्सीजन किसी पेरिफेरल टिश्यू के द्वारा जो है आपका अपटेक किया जा रहा है वो इक्वल होता है to the product of blood flow to the peripheral tissue, यानी कि उस प्रोडक्ट का ब्लड फ्लो में जो है किसी पेरिफेरल टिश्यू में कितना हो रहा है वो, और साथ ही साथ एट्रियल और वीनस ब्लड के अंदर कंसंट्रेशन का डिफरेंस, इसके द्वारा हम कार्डियक आउटपुट फाइंड आउट करते हैं। यही आपका फिक्स प्रिंसिपल है जिसके द्वारा अपन कार्डियक आउटपुट का मेजरमेंट करते हैं। ये कई सारे क्लिनिकल डिसऑर्डर्स आपके हार्ट से रिलेटेड उनके अंदर अपन डिटेक्ट करते हैं, ठीक है। ये आपका छोटा सा वीडियो एक कार्डियक आउटपुट को लेकर के था। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर किसी नए टॉपिक के साथ में। जब तक के लिए thank you so much, channel पर बने रहिए।